Hello everyone, welcome to our YouTube channel Edupharmacy. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको Dulcoflex Suppository के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इसका कंटेंट। तो दोस्तों, आप इसमें देख सकते हैं जो डल्कोफ्लेक्स का कंटेंट है वो है Bisacodyl, चूँकि ईच सपोजिटरी में 10 mg पर रहेगा। और ये जो है 5 सपोजिटरी की एक पूरी स्ट्रिप आती है, इसमें एक और रहेगी। यहाँ फिलहाल इस वक्त हमारे पास 4 है, जिसका कॉस्ट रहता है वन हंड्रेड सिक्सटी एट रुपीज़। और इसकी अगर आप एक सपोजिटरी परचेस करते हैं तो उस कंडीशन में 33 से 34 रुपये आपको पे करने होंगे। इस medicine को मार्केटेड किया जाता है सनोफी हेल्थ केयर द्वारा। तो चलिए एक एक कर हम इस सपोजिटरी की विशेषताएं भी जान लेते हैं। तो दोस्तों, डल्कोफ्लेक्स का उपयोग बड़ों में किया जाएगा। यह दवा कॉन्स्टिपेशन मतलब कब्ज की समस्या में जो है रिकमेंड की जाती है। कॉन्स्टिपेशन एक ऐसी समस्या है जिसमें पेट ठीक से साफ नहीं हो पाता है। इसमें मल या तो सूखा रहेगा या बाहर ठीक से पास नहीं हो पाता है। इसे इस्तेमाल करने से जो है कॉन्स्टिपेशन में बहुत ही जल्द राहत मिल जाता है और पेट अच्छे तरह से साफ हो जाता है। इसे जो है डॉक्टर सर्जरी के पहले या मेडिकल प्रोसीजर के दौरान जो है रिकमेंड करते हैं ताकि जो पेट है वहाँ अच्छे तरह से साफ हो जाए। ओवरऑल इसका उपयोग अडल्ट में किया जाता है कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने के लिए। डोसेज भी इसके हम जान लेते हैं, आखिर इसका इस्तेमाल कैसे करना है। तो देखिए दोस्तों, एक ही सपोजिटरी काफ़ी होती है प्रतिदिन के लिए। तो इसमें आपको जो है पहले तो अपने हाथ को अच्छे तरह से साफ कर लेना है, फिर अपनी सहूलियत के हिसाब से पोजीशन आपको ले लेना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है रिमूव करने का दिया गया, इसको अगर आप थोड़ा प्रेशर देंगे तो ये जो सपोजिटरी है आपकी आसानी से निकल जाएगी। फिर आपको अपनी जो है उंगलियों के माध्यम से 1 से 1.5 इंच तक जो है इंसर्ट इसे करना होगा। फिर आप लगभग 10 से 15 जो मिनट है लेटे रहिएगा। फिर उसके बाद आप अपने हाथ फिर से धो सकते हैं। ये आपको जो दवा है टैबलेट फॉर्म पर भी उपलब्ध हो जाती है, लेकिन सपोजिटरी का जो रिजल्ट है टैबलेट की तुलना में आपको ज़्यादा फास्ट मिलेगा। तो इसलिए दोनों को अलग-अलग फॉर्म में बनाने का यही उद्देश्य है। और I hope आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर दोस्तों आपको Dulcoflex Suppository से जुड़े कोई भी प्रश्न हमसे पूछना है तो कमेंट के माध्यम से आप हमसे ज़रूर पूछिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करना नहीं भूलेगा ताकि उन्हें भी इस दवा के बारे में संपूर्ण नॉलेज हो सके। जल्दी मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।